आप सभी को मेरा नमस्कार। मैं हूं नीलेश और इस वीडियो कोर्स के वीडियो नंबर उनचास में हम सीखेंगे कि हिंदी नामों की स्पेलिंग इंग्लिश में किस प्रकार से लिखते हैं और पढ़ते हैं। यहाँ पर हम कुछ नाम लेंगे और इन्हें इंग्लिश में लिखकर प्रैक्टिस करेंगे। तो आप इस वीडियो कोर्स से बड़ी आसानी से हिंदी नामों को इंग्लिश में लिखना पढ़ना सीख जाएंगे। तो आप अपने खुद से भी प्रैक्टिस करें, जिससे आपको अक्षर और मात्रा याद हो जाएगी और आप किसी भी नाम को बिना गलती के लिख सकते हैं। तो इस वीडियो कोर्स के बाकी वीडियो ज़रूर देखें और सीखें। तो आइए इस वीडियो में हम पहले जो नाम है उसकी स्पेलिंग किस प्रकार से बनेगी यह देखते हैं। पहला अक्षर सु, तो जो स है इसके लिए हम लिखते हैं एस। स में लगी छोटा ऊ की मात्रा, तो छोटा ऊ की मात्रा के लिए इंग्लिश में लिखते हैं यू। फिर है हा, तो ह के लिए एच, आ की मात्रा के लिए ए, एच ए हाँ। फिर है ना, तो न के लिए लिखते हैं एन और आ की मात्रा के लिए ए। क्लियर है? छोटा ऊ की मात्रा के लिए लिखेंगे हम यू और आ की मात्रा के लिए ए। सु हा ना। अगला नाम देखते हैं। पहला अक्षर जी, तो ज के लिए लिखेंगे हम जे, छोटी ई की मात्रा के लिए आई। फिर है आपका ज्ञा, तो ज्ञ के लिए लिखते हैं हम जी वाई, आ की मात्रा के लिए ए। फिर सा, तो इस स के लिए एस, आ की मात्रा के लिए ए। जी ज्ञा सा। तो एक चीज़ याद रखें कि जो ज्ञ है ज्ञानी वाला, उसके लिए जी वाई हम लिखते हैं। अगला नाम, पहला अक्षर त, त के लिए टी, अ की ध्वनि के लिए ए, र की रेफ है प के ऊपर, तो पहले र की रेफ के लिए आर, फिर प के लिए पी, अ की ध्वनि के लिए ए और इस अण के लिए भी लिखते हैं हम एन। तर्पण। पहला अक्षर मु, तो म के लिए एम, छोटा उ की मात्रा के लिए यू। फिर अगला अक्षर है आपका र, तो र के लिए आर। फिर लिखा है आपका ली, तो ल के लिए एल, ल में यहाँ पे लगी है बड़ी ई की मात्रा, तो बड़ी ई की मात्रा के लिए लिखेंगे हम डबल ई, या फिर कुछ लोग यहाँ पे आई भी लिखते हैं डबल ई के बजाय, जो जैसा लिखता है वैसा ही हम भी लिखेंगे। फिर है ध, तो ध के लिए डी एच, अ की ध्वनि इसलिए ए, और र है तो र के लिए आर. मु र ली ध र।
अगला नाम, पहला अक्षर है आपका म, तो म के लिए लिखते हैं इंग्लिश में एम, अ की ध्वनि इसलिए ए, और देखिए म पे लगी है आपके बिंदी, तो बिंदी के लिए लिखते हैं हम एन। जब न ध्वनि होती है बिंदी की तो हम एन लिखते हैं, मतलब बिंदी को हम न पढ़ते हैं इसलिए एन लिखते हैं। फिर है आपका ग, तो ग के लिए इंग्लिश में जी, अ की ध्वनि इसलिए ए, और फिर है ल, ल के लिए एल, मंगल। अगला नाम, पहला अक्षर सु, तो स के लिए एस, छोटा उ की मात्रा के लिए यू, बिंदी लगी है उसके लिए एन, और फिर है the, the के लिए डी, अ की ध्वनि के लिए ए और र के लिए आर, सुंदर। अगला नाम दानिश में दा को हम लिखेंगे, द के लिए डी, आ की मात्रा के लिए ए, फिर है नी, तो न के लिए एन, छोटी की मात्रा के लिए आई, और स शक्कर वाले के लिए एस एच, दा नी स। अब कुछ नाम इंग्लिश के अक्षरों से लिखे हुए, अब हम इन्हें पढ़कर प्रैक्टिस करेंगे। तो एस एच आपका शक्कर वाला स, आई छोटी ई की मात्रा, वी ए वा, एन यहाँ पे बिंदी के लिए होगा, और जी आई गी, शिवांगी। अंत में है आई, तो बड़ी ई की मात्रा के लिए भी अंत में आई लगाते हैं, तो शिवांगी में बड़ी ई की मात्रा आती है इसलिए हमने बड़ी ई की मात्रा लिखी है। टी यू, तो टी को पढ़ते हैं त और ट, तो यहाँ पे त होगा, तो यू है मतलब छोटा उ की मात्रा, एल ल, एस आई सी, तो तुलसी में भी सब में बड़ी की मात्रा लग, लगाते हैं, पर इंग्लिश में यहाँ पे आई लिखते हैं। फिर है डी ए आपका दा और एस स, Tulsi Das. V I V, N A ना, वाई ए य और के क, विनायक। के ए यहाँ पे क नहीं होगा, ए यहाँ पे अ की ध्वनि के लिए, तो के ए क, एम ए भी होगा म, एल ल, यहाँ पे के ए का हो जाएगा, और एन यहाँ पे आधा न और टी त, कमल कांत। तो नामों को पढ़ने और सुनने से हमें पता हो जाता है कि ये नाम क्या हो सकता है। पी आर होता है प्र, ए अ की ध्वनि के लिए होगा, बी एच भ, यू छोटा उ की मात्रा, और आर ए रा और एम म, प्रभु राम।
एम ए म, एच ई हे, एन आधा न और डी आर आपका द्र हो जाएगा और ए अ की ध्वनि के लिए है। महेंद्र। ओ के पहले कोई भी अक्षर नहीं है, मतलब ओ यहाँ पे अक्षर के लिए है, जो कि पढ़ेंगे हम ओ को ओ। एम म, पी आर प्र, ए अ की ध्वनि के लिए, के ए का, एस एच स, ओम प्रकाश।
यदि आप फुल कोर्स देखना चाहते हैं तो यहाँ चैनल के नाम पर क्लिक करें, जिससे आप चैनल पर पहुँच जाएंगे। जहाँ प्लेलिस्ट पर क्लिक करेंगे तो आपको कोर्सेज की लिस्ट मिल जाएगी, जिस पर क्लिक करके आपको कोर्स के सारे वीडियो क्रम से मिल जाएंगे। इन वीडियो को क्रम से देखें और घर बैठे सीखें। यदि आप इसी प्रकार की वीडियो देखना चाहते हैं तो यहाँ क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब करें, बनने वाली बेल बटन को क्लिक करें, ऑल पर क्लिक करें, जिससे आपको आने वाले नए वीडियो नोटिफिकेशन के साथ मिलते रहेंगे और आप सीखते रहेंगे। यदि वीडियो अच्छा लगा हो तो यहाँ क्लिक करके लाइक करें, इस बटन पर क्लिक करके दोस्तों के साथ शेयर करें। आप भी सीखें, सभी सीखें। Thank you for watching.